पर जो जिखा रहे हुँ एक ये जो मोटे वाला लगाए था इससे आपकी आइस जरा बड़ी वाली लगए ठीक है अगर आपकी आपकी आइस चोटी है तो आप ये वाला लाइनर लगाए और ये देखें ये दूसरा लाइनर है तो चलते हैं अब हम वीडियो की तरफ और देखते हैं कि यह लाइनर हमने किस तरह से क्रिएट की है ठीक है बहुत ही इजी मेथड़ से मैंने आपको यह दोनों बताई हैं वीडियो में तो वीडियो को पूरा देखना वीडियो बहुत ज्यादा इंट्रस्टिंग होने वाली हेलो गाइस असलाम लेकूम आई यूटेब फैमली कैसे आप साथ उमीद करती हूं आप सब ठीक ठाक होंगे और आपकी दौाओं से हम सब भी ठीक है वेलकम बैक ओनक सादल विलोग आगे मैं अपने नक्स विलोग के साथ आज का विलोग इन भाई के लिए ठीक है आप भा अधनल से हैं आपको भी लाने लगाना नहीं आता, वीडिए को पूरह देगा और वीडियो के से दिल दक लिए जोने लाए करने क्या plaint। जिनों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑँ क्लिक करें जाकि जब मैं यूवर वीडियो अपलोड करूँ तौ आपको सबसे पहले इसका नोटिफ कशन देखें तो सब्सक्राइब क्लोज करें वीक्ष नजर आए तो अब यह वाला केक लाइनर यूज करूंगी और यह ब्रॉश हैtu अब कोई साभी लाइनर यूज कर सकते है जल लैनर भी यह वह मालकर वाला होता है वह भी यूज कर सकते हैं जो आपकोई लगे वह और यह व determinate करके इसके अंदर कर रहे हूं अभी मैं आपको बताऊंगी simple eyeliner ठीक हो गया simple जब भी लाइनल लगाना स्टार्ट करना तो सबसे पहले इनर कॉर्णर से नहीं स्टार्ट करना ठीक है बिकॉस स्टार्टिंग पे हमसे हाथ भी हिल सकता है सेट नहीं रहेगा हाथ मरा और सेंटर से स्टार्ट करना ब्रीक लाइनल लगाते लगाते मोड़ी कर देने इधे तक छोड़ देना यहां कि लाइनल ज्यादा नीचे तक नहीं लेके जाना ठीक है अब इसको मने इनर कॉर्णर से शाच करना आइज बान साथ के भी आप कर सकते हैं देखेंगे बस कर देखेंगे सिंपल लाइनल ना ज्यादा मोटा है ना ज्यादा ब्रीक है इसी पर मैं आपको बना के दुखाते हूं पहले सिंपल लाइनल इस तरह से आप मैं आपको बताऊंगी क्लासिक लाइनल जिस पर हमने विंग लग बनाना होता है इसी पर मैं आपको बना के दुखाते हूं पहले सिंपल ठीक है वह जो दो तरीके से मैंने आपको बताना वह मैं आपको लास्ट बताते लाइनल लाइनल लगा लिया अप्र छोड़ गया था है इसको मैं लाइनल ख्रेट करने आपको बताऊंगी पर इसको मैं यहां से लास्ट वाली पॉनर ना जो लाइन का वहां से स्टार्टर के इस लाइन के साथ अटाइच कर दोंगे ठीके देखो कोर्न ठीक करना तो अगर आपने बरीग बनान था है अपनी चौईस को इसको जैसा पसंद मूद आए तो आपने इसको वेक्ट करके ठीक है हलका सा कितना ब्रीक ओनर बन गए ठीक है बहुत स्टाइल से विंग लाइनर लगा सकता है हम लोग आप यह वाले बट्चा करें इसको हम इदर से मोटा भी कर सकते हैं ज्यादा मोटा करना हुआ तो यह हो गया क्लासिक लाइनर ठीक है ओके अब मैं आपको बताऊंगी डबल लैन इस ने कर नीचे एक ओल जिंग बनाना होथा है वह मैं आपको बताते हैं को कापी लोग पसंद करते हैं ऐसा भी तो इसलिए मैंने का एक वीडियो में सब कूछ बताों ताके सब की नौली जोजे से देखें नीचे से हमने स्टार्ट करने इसके साथ अटाइच कर देना एक फिर यहां से अलग से अलग से अलग से बना देना जैसे ओपर वाले कमने अथा वैसे डबल लाइनर कितना अच्छा लाग रहा है अभी मैंने लाशी बगरा नहीं लगाई हुई यह अगर हमने पार्टी चार्टी पर जाना जाना जादा हैवी लूक हमें चाहिए तो हम यह वाला बना सकते हैं बहुत अच्छा लगा चला अब चलता हम नेक्स की अब मैं विंग बनाना सिखाऊंगे आपको इस पिन के साथ ठीक है यह वाली पिन हर किसी के घर पे होती है यह अपने बालों पे लगाते हैं ऐससा bali क порणा इसके साथ भी जैसे माने इession कि खुद बना लिता आ इसके साथ इस साह से बना के आपको दिखाते हैं यह हमने लीए अपना ऑजर करransgage इसकरको अपने करना पर करने काशे करना अब, आब यह प्ताश्य कर टोखें यह हमारी प्रेट के इसका यहां पर रखना है अब यह बन गया अब हमने इसको ब्रेश के साथ सेट कर लें कर सोट करते हैं कि कहां से कहां तक लाएन को डेट करना है थे कि ऑखन को मारा वन ञेट बन गया अाब अभिनेश को सट कर लें, क्ड़श के साथ पहले इसको फील कर लेना, लाएन को और कल लाएनकर कर लेक इसको अंदर किल कर लेना beeping और फिर हमने ब्रीक अज़र आपने पौना रखना है जिसको लास्ट से थोड़ा सा ब्रीक कर दिने देखें यह मैंने हाफ लगाया भी फूल आई पे लगाना तो फूल पे भी लगा सकते हैं जिनको यह मोटे वाला विंग पसंद है वह इसके साथ बनाएंगे ठीक है और अब मैं दूसरे वाला ट्रिक बताती हूं वह उसे विंग ब्रीक वाला बनेंगा ठीक है जिनको ब्रीक वाला विंग बनाएंगे इस से थोड़ा सा मोटे वाला विंग बनता है। अच्छा मैं आपको टिप्स भी देती है तो आप इसको शिम्पल ऐसे ना छोड़ें ठीक है मुझे ऐसे अच्छा न लगता तो आपको क्यार करना है तो कोई साबी ग्लीटर आपके पास पढ़ा होगा ठीक है यह देखें जासे मेरे पास सें किसी भी चीज में हो आई शेट का ग्लीटर है तो किसी भी कलर का आपके सूट के साथ जो भी ड्रस के साथ मैच हो रहा है वह आप उठाएं कि देखें और यहां पर आपके साइड कॉनर्स पर यह जो विंग मोटे वह रहा है इसके कॉनर्स पर अच्छा इससे बहुत जादना क्लासी लुक आती है कि अगर आपको सही से नजर आ अब आ रहा होगा नदर कि इतना क्लासी कोई जिस नाफ पाने ड्रेस पेहना साथ अς तरह का आप आप शीवर लगा ले टिलीटर लगा है तो बहुत अच्छा लगता है ज्व अब 2007 को अब चलते हम अपने सुनेर नेस्याज अपने bez New दो सरा बेह बाटा तो यहां पे मैं आपको टिप देढ एक और ठीक है यह एरबर्ड इस तरह किया आप के पास होंगी ठीक है कि इतनी इजी लिग मोगी आपको साथा टिप भी देजू वाश करके आने से अच्छा में आप ऐसे वाश करते आपको देखी हो गया साफ अच्छे से अब ने उपर वाला भी कर लेते देखें कितनी इजी लिए हो रहा है मैं दूसरी साड ले रही हूं ठीक है बिकॉज यह जादा ब्लैक हो गया सप्लेक यह रोज बटल कर अगर अगर इसके उपर अभी लाइनर लगाना है तो मैं इसके अपर अभी कुछ नहीं लगाँगी कि लूस परडर नहीं लगाँगी अगर आपने नहीं लोना तो आप इसको सट करने के लिए लूस पॉर्डर लगा सकते हैं अब मैं आपको विंग इसी के उपर लगा के दिखाते हैं लास्ट से विंग बनाना उपर से पैसी होगा ब्रीक वाला ठीक है अब दूसरे विंग के लिए हमें चाहिए इस तरह की ट्री में बीघे चाहिए इसको मैं इसको कट कर लेना है इस तरह से उसके अपको विंग रखना है उतना भी आपको करते हूं यह अगर आपने बड़ी कट कर लिये हैं तो लगाएं आप उससाब से जितना अपने अपना पिंग रखना जादा बड़ा तो होता है नहीं है यह यहां आई से लेकर आईज की आउट कॉर्णर है यहां से लेकर आई ब्रो के यहां तक होते हैं अब आगे आप लोग की मड़ अब मैं अपना लोंगी काजन अब इससे यह होगा एक तो नीच बनेगा और एक आपके सीधी लाइन बन जाएगी सीधी लाइन देखें यह जो हमारी आई जहां पर फिनिश होते हैं वहां समने स्टार्ट के लिया लाइन बनाते हैं जितना आपको चाहिए मैंने बस इतना फिर उसी तरह लास्ट से हमने अंदर वाली लांता इसको अटाइज कर देना है कि अब आपको दिखाती भी है कि मैंने इसको यहां से पकड़ा ठीक है टेप को अपना नेल रिमोव कर दिया है चाहते रहें कि इसको एलाइनर टीक है इसको ब्रीक ऐलाइनर करते है कि इस तब फ्रस ऑपर आपको डिलाइनर दो चीजर है कि इससे बनाते हैं बलान हरुथी, यह इससे बना इतना लगता driver high queen मोट भूड इससे ब्रीक लगते है जो आपको अच्छा लाइन आप कर दो इससे सोड़ा मोटा करना है तो आप इससे कर सकते हैं सैटप उपर तक लेकर जा सकते हैं ठीक है वह आपकी मर्दी इस तरह बहुत अच्छा लगता है ये दूसरी ये वाला था इतना सिंपल सा डीसेंट सा लग रहे हैं ओके अब मैं आपको इनर कोर्नर का बता दे तूँ ठीक है वो भी नहीं पता होता ना वो भी मैं आपको बता दे तक कैसे हमने बनाना इनर कोर्नर आप काज ये लाइनर लगाना है हमने अपनी आइस तरह ठीक है अंदर तक ओके और पर आइस्ता आइस्ता करके इस तरह करते हैं हमने लाइन को बाहर लेकर आना है इस तरह नोस के इस तरह सीधी इस तरह नहीं होने चाहिए सिर्चों ये नीचे को ओके प्रिक्ल ब्रीक्स ही होती है लाइन ओके ड़न चेकर है किस तरह आइज निकली हुई लाग रही है ना एक मेना नीचे भी लाइनर लगाके लिखा देते हैं आप लोग आप लोगो असानी से समझ लग जए ताके मुश्किल ना लग आप लोग यहीं से आपको लाइनर और जब भी आपने नीचे लाइनर लगाना है तो इस तरह सीधी लाइन क्रेट नहीं करनी आपने इस तरह हमने उपर किया ना वह अच्छा नहीं लगता बहुत दोनों उपर लग जाते हैं उसको हमेशा ब्लेंट कर जाएकर है तरह है तो कि अब हम इस ते लगा लेंगे बाइट पेंसिल या अगर आप लोगों ने शुर्मा लगाना है का जर लगाना जो भी मैं लगा हूंगी वाइट पेंसिल लगा लेंगे पिर आप देखना अगर हमास नजर आ रहा ना पिर आपनों से ब्लैक कर लेंगे तो आप लोगो अच्छे से समझ लगी हो लाइनर्स की ठीक है और जिसने कास करके कमेंट किये उसको अच्छे से समझ लग गई हो मुझे कमेंट में जरूर बताना कि आपको समझ लगी या कि नहीं लगी मैं फिर सभी वीडियो बिना दूंगी तो मेरे कियाल से बहुत हो गया हैं ठीक है स्तायल अभी आप यह कर लें ठीक है अगर आपको यह जीली आगे फिर कमेंट करना मैं आपको इससे भी अच्छे और जादा मुद्ध करना ठीक silver वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करना ठीक है और कमेंट में जरूर बताना कि आप लोगों को ये आईलेनर स्टाइल कैसे लगे तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में अपना ख्यारत ना दौआ में यादत ना अलाग में